बिसमिल्लाइट रख्मान अर्राहीम असलाम अलेकम वीवर्स वेलकम में यूटूब चैनल लाइव इत्वाख्रा में आज फिर मैं एक स्लाइट की वीडियो के साथ हादर हुए आपके साथ यह देखें यह बहुत प्यारी ना कमीज है जो मैंने स्लाइट की है इसको आपने से पेटे को नीचे लेकिन हो लिए कंवी ना बना सकते हैं आप जोग और इसको न शोड़ा कैना के बहुत बना के अ अपने चैनल पर अigkeiten की कमीज़ लेकिन अपनी कब्लोड़ के लिए ल overnight इसी color का न वो है लेकिन ये कि वो designing दूसरी है और इसकी designing दूसरी है और आप लोगोंने मेरे channel पे विजट करें आपको न वह भी देखन लेगा यह देखेंगे इसके आपने plates को देख लेना है दोनों एक जैसे हो इसको फिर आपने पाइपिंग लगानी है और पाइपिंग लगाने के बात अगे इसको रखेंगे कि ताकि पर बटन लगा ले क्योंकि बची का शूत है तो फिर भू बटन लगा वगा तब आसानी से गळा न में उसका उतर जाएगा सर से निकल जाएगा और फिर इसके उपर मैंने बेयान लगानी है और आप लोग ने वीडियो को बिल्कुल भी स्क्रिप्ट नहीं करना वीडियो को फुल वॉच करना और मुझे बताना कि आपको यह डिजाइन कैसा लगा और अगर कोई चैनल पर न्यूँ है तो प्लीज प्लीज चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें और आगे शेर कर दें प्लीज यह देखें यह उसको लगा पाइपिंग लगाने के बाद आपने यह ना नीचे कपड़ा लगाना है ताकि इसके ऊपर हम बटन लगा सके तो की बटन लगा देना है यह देखें से इसके उपर आपने इसको टैज कर दिए इसके साथ के इसको इसके साथ जो एक तो प्यारी लगती है दूसरा वो निकलता रही है अक्पडर यह देखें इसके उपर मैंने इस तरह से यह स्लाई चला दी है और फिर आपने इसको फ्रेंट साइड को और बैक साइड को आपस में जोड़ देना है और फिर आपने इसके उपर मगजी लगा देनी है और फिर मैंने आसीने त्यार की हैं आसीनों को भी मैंने प्लेस डालके कफ लगाए हुएं आगे चोटे-चोटे से और आपने वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना वीडियो को फोल वोच करना है ताके आपको पता चले कि कैसा डिजैन बना है यह ना इसकी अभी यह आपने इसका अर्स लगा लें और धर्म्यान में इसको रखके तो इसके उपर आप श्लाई चला दें अ कि इस तरह से आपने सक वाइच लादेनी है और ना पिर इसके उपर दुबारा एक स्लाइच ला दें ताकि मैं हमेशा मैं बच्चों के कपड़ों के उपर डवर्ट स्लाइच लाती हूं एक तो सफाई लगती है प्यारे लगता है और एक ना इससे जल्दी खराब नहीं होता बच्चे जो होते ना कि में बहुत जल्दी दुखे कर जब तक आयाग सफाई ना तो यह मेहनत तो जादा होती हैं लेकिन यह के मेहनत बले जादा लगे लेकिन कपड़ा जो ना पाइदर व। Спाहीं से स्लाई हो यह अभी मैंने इसकी प्रन्ट साइड को त्यार कर लिया है बीवयाश्च ऍले लगे हैं यह कप्र verein मैं बना के मैंने लगा ने बना के लगाए हैं कि फिर्दी आपने लगाने हैं तो इस तरह से जोड़ें के लाद आप पहले भाद आपने के पहले प्लिज़ को एक बना के साथ एठाइच करना है और प्लीज अगर चैनल पे कोई न्यू है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दे और आके शीर कर दे और ना आप वीडियो देखके वीडियो को जुरूर लाइक जुरूर कर दिया करें ताकि हमें पता चले कि हमारी वीडियो किसी ने पसंद की है और ना एक कमेंट बनता ही है ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना जो भी मेरे वीडियो पर नुव है यह देखें यह इस तरह से आपने इसके साथ कफ लगा लेने हैं कफ लगाने के बाद मैं इसके उपर लैस लगाऊंगी यह देखें यह दोनों कफ को त्यार करने के बाद इसके उपर लैस लगानी है और इस तरह के मैंने और भी बहुत सारी बेबी बेबी फ्रॉक्स और बाबा के सूट की फुल वीडियो बनाके अपने चैनल पर प्रोड की हुए हैं बहुत प्यारे प्यारे रिजाइन हैं बाब का ब्रीपी याप्स चैनल का विजिट करें और आपको बहुत सारे प्यारे प्यारे से बैबी फ्रॉक्स के डिजाइन भी और विडियो भी लोग्स भी बहुत अच्छे से मिलेंगे आप ने ज़ूर्मेरे चैनल का विजिट करना है और मुझे कमेंट में ज़ूर बताएग कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी इस तरह से देखें यह लैस को मैंने टैच कर लिया है एक दफ़ा लाइस के लगा के फिर दुबारा मैं इसके उपर रहना डबल स्वाइच लाओंगी यह पहले मैं सिंगल स्लाइच ला रही हूँ इसको चलाने के बाद इसके उपर डबल स्लाइच लानी है यह देखें अभी इसको पर डबल स्लाइच लानी है मैंने ना अपने चैनल के उपर पहले बना के वीडियो इसलिए लंबी हो गई जादा के मैंने ना अपने चैनल पर पहले एक दो वीडियो बना के इस तरह डाली थी तो मुझे दो तिन कमेंटर दी आये थे मेरी बेहनों के हमें ना पता नी चला के गला आपने किस तरह से त्यार किया है और ना ज़ी तरह से पता नी चला तो इसलिए मैंने एस वीडियो को बहुत तफ्सील से और ठोड़ी लंबी हो गई है कींके फिर इसलिए हम जल्दी जल्दी से बनाते हैं शॉट करते हैं क्यूँके उंच आपको ना सिखाएं तो इसलिए पिर वो अगर कुछ रह जाता है तो फिर वो वीडियो जाना चोटी बनती है तो इसलिए आज मैंने कम्प्लीर्ट सलाईया आपके साथ शेयर की है और ना वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई है इसके लिए मैं माज़रत खुआ हूँ लेकिन ना आपने मेरी वीडियो को फुल वॉच करना है और ना मुझे कमेंट में जरूर बताना है कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी ये देखें ये अभी बैन को मैं लगा रही हूँ बैन को मैंने दर्मियान से लगाना शुरू किया है आपने बैले बैन को उतियार कर लेना है उतियार करने के बाद उसको चोटा सा कर्स लगा ले दर्मियान में और फिर कमीज को भी चोटा सा कर्स लगा के न तो आपने दर्म दर्मयान से लगाने का ये फाइदा होता है कि आपकी दोनों तरफ से एकॉल बैन लगती है आगे पीछे नहीं होती है अगर हम एक सायर से लगाना शुरू करेंगे तो एक सायर से जादा हो जाएगी तो फिर हमारे लिए मसला होगा तो इसलिए हम दर्मयान से लगाना कर लेना है और सिधा करने के बाद आपने इसके उपर दो सलाईया फिर चलानी है और इसको लगाके आपने या अंदर छोड़ छोड़ से कर्स लगा लें कर्स लगाने से यह होता है कि आपकी जो बेहने बहुत सफाई से बैठती है और नास नफासत आती है तो यह के जो भी का थे नहीं कि एक सलाई ही, जो बी काम है, उसको हम जतना आस्ते आस्ता और नवासस से करेंगे, अतना ही प्यारा होगा, और अगर कोई भी काम हम जल्दी करेंगे, तो वो हमारा सफाई से बना होगा, बले वो खाने, पीने की चीज़ हो, या फिर सलाई हो, या कड़ाई हो, ना पसंद आए और आपने ना बिल्कुल भी जल्दी नहीं करने किसी भी काम में बले वो खाने पीने की चीज़ का मामले में हो या फिर किसी और में तो मैं माशाला माशाला से ना इसी तरह करती हूं देर तो भले लग जाए लेकिन सफाई से काम हो तो अच्छा लगता है यह देखें अभी हमने उसकी फाइनल सलाई उपर लगा रही हूं है बैन की और अभी हमारी जो ना शर्ट जो है बनके त्यार हो जाएगी और आप लाइक और सब्स्प्राइब जरूर किजिएगा और मुझे कमेंट में जरूर बताईएगा कि आपको मेरी यह वीडियो कैसी लगी और यह आपको सादा सा बनाके इसको ट्राइकरना है बहुत प्यारा और सिंपल सा ड़जाइन है यह और अगर कपन भी कपड़ा होगा तो यह design बन जाएगा क्योंकि इसके उपर यह आप हम दूसरा कपड़ा लगाके ना तो असानी से बना सकते हैं इसी सेम कलर के कपड़े की मैंने चोटी बेटी की फ्रॉक बनाके अपने चैनल पर अप्लोड की हुई है आप मेरे चैनल का विजिट करें आपको मिल जाएगी यह द और मुझे अपनी दौाओं में रखेगा याद और मुझे दीजिए अब जास नेक्स वीडियो तक फिर मिलेंगे एक नई सलाई की वीडियो के साथ या फिर कोई विलो के साथ और हमें तब तक हमें दौाओं में रखेगा याद अला हाफीज